बच्चे हों या बड़े हों, खट्टे मीठे अंगूर खाना तो सबको पसंद होता है। Hello friends, मैं हूँ निरुपमा और मेरी किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएँगे बहुत ही टेस्टी और हेल्दी grapes punch, या आप इसे जूस भी कह सकते हैं। बहुत ही बढ़िया लगता है और बहुत ही हेल्दी है। तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं। grapes punch बनाने के लिए सबसे पहले हम अंगूर लेंगे। आधा किलो मैंने अंगूर लिया है और इसे धोकर साफ़ कर लिया है। तो ये जो बड़ा वाला अंगूर है ये मीठा होता है और छोटा खट्टा होता है, तो मैंने दोनों तरह के लिए। तो अब हम क्या करेंगे, इन्हें हम मिक्सी जार में डालेंगे। थोड़े से खट्टे और थोड़े से मीठे अंगूर रहते हैं ना, तो इसका स्वाद बहुत अच्छा आता है। सारे अंगूर मैंने इसमें डाल दिए। अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच चीनी, एक चम्मच इसमें भुना हुआ जीरा पाउडर डाल देंगे और एक चम्मच डालेंगे काला नमक और थोड़े से इसमें पुदीने के पत्ते डालेंगे। और अब जार का ढक्कन लगाएँगे और इसे हम ग्राइंड करेंगे। मैं इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं डाल रही हूँ। अगर आपको गाढ़ा लग रहा है तो आप इसमें पानी डाल सकते हैं। तो ये देखिए अंगूर का जूस हमारा बिल्कुल अच्छे से बन गया है और मैंने इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं मिलाया है। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम इसे छान लेंगे। इसे ज़रूर छानें, अगर नहीं छानेंगे तो हल्के से जो टुकड़े रह जाते हैं ना, वो मुंह में आएंगे तो वो अच्छा नहीं लगेगा। तो हल्की सी मोटी छलनी लेंगे और मोटी छलनी में ही इसको छानेंगे। तो थोड़ा थोड़ा करके इसमें जूस डालते जाएंगे और इसे बिल्कुल छान लेंगे अच्छे से। ये देखिए अंगूर पीसते समय मैंने मसाले डाल दिए थे। अगर आप मसाले नहीं डालते हैं तो इसके छिलके को यूज़ कर सकते हैं। इसे आप फेस पर लगा सकते हैं, बॉडी स्क्रब भी बना सकते हैं, लेकिन इसमें मसाले पीसते समय नहीं डालना है। तो ये देखिए हमारा जूस तैयार हो गया है। अब हम इसे सर्व करेंगे। अब एक कांच का गिलास लेंगे और उसके किनारे पर हम इस तरह से नींबू का रस लगा देंगे। ये बस डेकोरेशन के लिए थोड़ा अच्छा लगेगा। तो नींबू का रस मैंने अच्छे से लगा दिया है। अब इसमें मसाला लगाऊंगी। तो ये चाट मसाला मैंने पहले से तैयार करके रखा था। अब हम ये मसाला सारे किनारों पे लगा देंगे और अब हम इसमें grapes punch को सर्व करेंगे। इस जूस को आप जब भी बनाएं फ्रेश बनाएं, इसको बहुत ज़्यादा देर नहीं रखें। अगर इसे ठंडा पीना है तो एक घंटे के लिए फ्रिज में रखें और ठंडा ठंडा पिएं। इसमें हमें बर्फ़ बिल्कुल भी नहीं मिलाना है। जूस तो मैंने सर्व कर दिया, अब थोड़ा सा इसको डेकोरेट भी करेंगे। तो इसके लिए एक अंगूर लेंगे और साइड से कट करेंगे और फिर इसे हम दोनों पार्ट को जोड़ देंगे। ये देखिए इस तरह से। तो इसकी जो शेप बनेगी ना, बिल्कुल हार्ट की तरह बन जाएगी। ये देखिए अब एक फ्रूट स्टिक लेंगे और इसके बीच में से इस तरह से लगा देंगे और अब हमारा हार्ट शेप का अंगूर तैयार है। ये देखिए, तो ये देखिए रेड कलर का हार्ट होता है, लेकिन आज मैंने ग्रीन कलर का बनाया है। अच्छा लगा ना आपको? और अब ग्रीन कलर के हार्ट से हम इसको सजा देंगे। लग रहा है ना सुंदर? अब हमारे ये सुपर टेस्टी और हेल्दी ये ड्रिंक तैयार है पीने के लिए। तो अंगूर तो हम हमेशा खाते ही रहते हैं, लेकिन इसका जूस इस तरह से बनाएंगे तो आपको बहुत पसंद आएगा। बच्चे हों या बड़े हों, सभी को ये बहुत पसंद आएगा। आप ज़रूर ट्राई करें। और अगर आप वेट लॉस करना चाहते हैं तो आप चीनी की जगह इसमें शहद का इस्तेमाल करें। तो आप इसे ज़रूर बनाएं और मेरी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।